हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड इस कंपनी के बारे में। आर आर सी एफ की बात करें, इस कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट, वही आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। आर सी एफ की बात करें तो भाई कंपनी ने अपने रिजल्ट को यहाँ पर से प्रेजेंट कर दिया है। कंसोलिडेटेड रिजल्ट है, सारी अमाउंट सिलेक्ट्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर six lakh twenty seven thousand three hundred forty nine lakh rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी हुई है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर एंड अलग अलग बहुत सारे एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है five lakh ninety one thousand eight hundred forty four lakh rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम बढ़ी है, वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशियल आइटम काटने के बाद कंपनी ने twenty four thousand five hundred twenty lakh rupees का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर देखने जाओगे तो कंपनी का नेट प्रॉफिट है वो कम हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर ईपीएस की बात करें तो फोर पॉइंट फोर फोर रुपीज़ का कंपनी का ईपीएस ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर थोड़ा सा कम हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के ईपीएस के अंदर भी एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ज़रूर से कम हुआ है। बाकी यार ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट है वो एक डिसेंट रिजल्ट है, एक अच्छा रिजल्ट बोल सकते हो, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी का यहाँ पर जो शेयर है वो आने वाले समय में मेरे को ऐसा लगता है कि यार सौ रुपये पर एक इस कंपनी का बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। इसको यहाँ पर से कंपनी का शेयर थोड़ा बहुत रिस्पेक्ट ले सकता है और यहाँ से बाउंस बैक लगा सकता है, ठीक है। आप लोग इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो, जो लॉस में हो तो भाई लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग स्टॉप लॉस ज़रूर से रख सकते हो, बाकी यार लॉस को बुक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बाकी आप लोग इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया था तो मेरे तो आप लोगों को यही सलाह रहेगी कि भाई इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म मत पैसा लगाओ। आप लोगों को सलाह यहाँ पर लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स को यहाँ पर ये रहेगी कि यार बाकी बहुत सारी अच्छी फर्टिलाइज़र कंपनियाँ, केमिकल कंपनियाँ हैं, उन कंपनियों के अंदर दीपक नाइट्रेट, नवीन फ्लोरिन जैसी और भी कई सारी कंपनियाँ हैं, उन कंपनियों के अंदर पैसा लगाओगे तो लॉन्ग टर्म में आप लोगों का पैसा बहुत ज़्यादा गुना बढ़ सकता है, ठीक है। आरसीएफ के अंदर नहीं बढ़ेगा ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। तो ये था यहाँ पर मेरा ओपिनियन। तो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर अपनी तरीके से यहाँ पर थोड़ा देख लेना। बाकी यार इस कंपनी के अंदर मैंने खरीदारी बिकवाली करने के लेवल्स बता दिए है, सौ रुपये, नब्बे रुपये और सत्तर रुपये का लेवल है जहाँ पर सपोर्ट ले सकता है कंपनी का शेयर, और एक सौ चालीस रुपये का पहला यहाँ पर टारगेट रहेगा शॉर्ट टर्म पर्पज़ के लिए, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.